Hello students, BMS public school द्वारा चलाई जा रही ऑनलाइन क्लासेस में आपका स्वागत है। आज हम बात करेंगे पार्ट्स ऑफ ए प्लांट। तो स्टार्ट करते हैं। Visit a nursery and you will come across various type of plants. एक नर्सरी के का दौरा करें और आप विभिन्न प्रकार के पौधे जैसे tree, bush, bearing, flowering grasses and many more, यानी पेड़ पौधे, झाड़ियाँ, फूलदार झाड़ियाँ और अधिक के बारे में आएँगे। Some are very small and some are very big. कुछ बहुत छोटे हुए हैं तो कुछ बहुत बड़े। Some are useful and some are not so useful. कुछ उपयोग हैं तो कुछ उपयोगी नहीं। Some are strong and some are weak. कुछ कमज़ोर होते हैं तो कुछ कमज़ोर नहीं होते हैं। Some with a long life and some with a short life. कुछ कमज़ोर होते हैं, कुछ कमज़ोर नहीं होते, कुछ लंबे जीवन के साथ और कुछ कम जीवन के साथ। लाइक अस, हमारी तरह। Plants also have different parts. पौधों के भी अलग अलग भाग होते हैं। All these parts all these parts work together to help the plant live in growth. Let us know more than about them. ये सभी भाग पौधे को जीवित और विकसित करने के लिए एक साथ काम करते हैं। आइए उनके बारे में अधिक जानते हैं। पहला है पार्ट्स ऑफ ए प्लांट। पढ़ते हैं पार्ट्स ऑफ ए प्लांट में क्या दे रखा है। Observe the parts of a plants in the picture shown on the next page. जो पौधे की जो जो पौधे के जो भाग हैं, जो उनका जो पिक्चर है वो नेक्स्ट पेज पर दे रखी है, उसके बारे में हम डिस्कस करेंगे। A plants was divided into the parts. एक पौधे को दो भागों में बांट दिया जाता है। पहला पॉइंट है रूट, दूसरा है शूट। रूट क्या होता है? The part of a plant which is under the ground is called the root. मतलब the part of a plant, पौधे का वह भाग जो जमीन के अंदर रहता है जड़ कहलाता है। शूट क्या होता है? Shoot is the part of the of a plant above the ground.
शूट पौधे का वह भाग है जो धरती के जो ज़मीन से ऊपर रहता है, जैसे the stem, branches, leaf, flowers and fruits together make up the shoot. जैसे तना हुआ, पत्ती हुई, फ्लावर हुए, फल हुए। क्लियर। उसके बाद पढ़ते हैं root. There are two type of roots. जो हमारी जड़ होती है उसके कितने पार्ट्स होते हैं? दो, एक टैप रूट एंड एक फाइब्रस रूट। फाइब्रस रूट होता है रेशेदार जड़। टैप रूट क्या होता है, अब पढ़ते हैं tap root. The single main root the grows from the end of the stem of a plant is called the tap root. एक पौधे के तने के सिर से उगने वाली एकल मुख्य जड़ को टैप रूट कहा जाता है। यानी जो एक पौधे के तने, एक पौधे का जो तना होता है उसके सिर से उगने वाली जो एकल मुख्य जड़ होती है उसे टैप रूट कहा जाता है। It bear several some roots. यह कई छोटी जड़ों का सहन करता है। फ्रॉम एग्जाम्पल, ये जो जड़ होती है वो कई छोटी जड़ों को सहन करता है। For example hibiscus, hibiscus, bean, mustard. जैसे हिबिस्कस हुए, बीन हुआ, सरसों हुआ, ये जो कौन सी वो है टैप रूट्स कहलाती हैं, जैसे सरसों, हिबिस्कस, बीन। क्लियर। उसके बाद पढ़ते हैं fibrous root. Some kinds of plants do not have a main roots. Some kinds of plants do not have a main roots. यानी रेशेदार जो जड़ होती है कुछ प्रकार के पौधों में एक मुख्य जड़ नहीं होती। But they have a number of tiny roots growing from the end of the stem called fibrous root. लेकिन उनके तने की एक संख्या होती है जो तने की जड़ से होती है, उसे फाइब्रस रूट कहलाते हैं। जैसे एग्जाम्पल से समझें, वीट हुआ, ऑनियन हुआ, पैडी, शुगर कैन ईटीसी है फाइब्रस रूट। जैसे गेहूँ, प्याज, धान, गन्ना, जड़ें जो पौधे को, क्लियर, ये जो कौन सी जड़ होती है हमारी फाइब्रस रूट्स होती हैं।
उसके बाद पढ़ें next functions of the roots. पहला पॉइंट है the roots hold the plant firmly to the soil. जड़ें पौधे को मिट्टी के लिए मजबूती से पकड़ती हैं। दूसरा पॉइंट दे रखा है the root help the plants to absorb water and mineral salt from the soil. जड़ें मिट्टी से पानी और खनिज लवण को अवशोषित करने के लिए पौधे की मदद करती हैं। उसके बाद नेक्स्ट चैप्टर में, नेक्स्ट क्लास में इससे आगे पढ़ेंगे।